Hello friend, doctor R K vet pet channel में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं कि भेड़ बकरी में repeat breeding के प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाता है, इसके बारे में आज हम लोग बात करेंगे। हमारे पास बहुत सारे किसान भाई, पशुपालक भाई की कॉल भी आती है, मैसेज भी करते हैं कि सर एक वीडियो repeat breeding पे ज़रूर बनाइए। तो ये वीडियो उन्हीं पशुपालक भाई के लिए है जो भेड़ बकरी को कई बार बीज दान करवा देते हैं, एआई करवा देते हैं, वो कंसीव नहीं हो रही है। तो ये वीडियो उन फ्रेंड्स के लिए बहुत अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो होने वाली है। तो वीडियो को स्किप करके मत देखना, वीडियो को पूरी तरीके से देखें, मतलब पूरी कंप्लीट देखेंगे तो आपको नॉलेज भी मिलेगा और आप उस पर चाहो तो अप्लाई भी करवा कर सकते हो रजिस्टर्ड वेटनरी डॉक्टर की हेल्प से लेके। तो फ्रेंड्स आइए अब हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग घरेलू उपचार के बारे में बात करते हैं कि आप अपने, जैसे आपके आसपास कोई रजिस्टर्ड वेटनरी डॉक्टर नहीं है, आप चाहो तो घर पे भी इसका ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। घर में आपको क्या करवाना है, जैसे नीम की पत्ती लेनी है। नीम की पत्ती आपको एक डेढ़ किलो नीम की पत्ती अपनी भेड़ बकरी को सुबह खाली पेट उसको खिला दीजिए। उसको खिलाने से क्या होता है कि जो भेड़ बकरी के पेट में कीड़े पाए जाते हैं वो मर जाएंगे, यानी कि प्रॉपरली अच्छे से डिवर्मिंग हो जाएगी। ये आपको पहला काम करवाना है। फिर उसके अगले दिन आपको क्या करना है, आपको मैं आपको कुछ देसी फार्मूला बता रहा हूँ, वो अप्लाई करना है। जैसे कि आप चाहो तो पा-, पाँच ग्राम काली मिर्च आपको लेनी है, दस ग्राम आपको धनिया लेना है, फिर आपको दस ग्राम हल्दी लेना है, चौथा आपको मिनरल मिक्सचर लेना है। ये चार चीज़ मैंने आपको बताई है। इन चारों को मिक्स करके अपनी भेड़ बकरी को पच्चीस पच्चीस ग्राम करके दस से पंद्रह दिन लगातार खिलाएंगे तो आपकी भेड़ बकरी गर्मी में भी आएगी और जब उसको एआई कराएंगे तो वो मतलब कंसीव भी करेगी। ये इसका देसी तरीका हो गया। अब हम लोग एलोपैथी ट्रीटमेंट के बारे में बात करते हैं। यदि ये देसी उपचार से अगर नहीं सही हो रही है तो आपको एलोपैथी ट्रीटमेंट भी करवाना है अपने रजिस्टर्ड वेटनरी डॉक्टर की सहायता से। तो सबसे पहले आपको क्या करवाना है, रजिस्टर्ड वेटनरी डॉक्टर की सहायता से आपको अपने पहले भेड़ बकरी में डिवर्मिंग की जो टैबलेट आती है, पैनाक्योर की जो टैबलेट आती है, उसको सुबह खाली पेट एक टैबलेट अपने भेड़ बकरी को दे दीजिए। उसको देने के दो तीन दिन बाद फिर आपको क्या करवाना, अपने पशु के अच्छे से प्रॉपरली मतलब जो भेड़ बकरी है उसके गर्भाशय की आपको सफाई करवानी है। इसमें एक सलूशन आता है, मेट्री केयर करके सलूशन आता है, उसको डाल करके मतलब पररेक्टली उसको मतलब गर्भाशय को अच्छे से प्रॉपरली आपको साफ करवाना है। यदि ये नहीं मिल रहा है तो आप चाहो तो जेंटामाइसिन का इंजेक्शन तीन से चार एम एल और पर लीटर के हिसाब से पानी लेके मिक्स करके कम कम साठ से सत्तर एम एल आप उसको बना लीजिए पानी डिजॉल्व करके, और फिर उसको पर रेक्टली इंजेक्ट करके अच्छे से प्रॉपरली उसके गर्भाशय को सफाई करवानी है। ये आपको पहला काम करवाना है।
फिर आपको क्या करना है, सफाई करवाने के बाद फिर जो इसमें टैबलेट पड़ती है फ्यूरिया बोलस की, वो चाहो तो आप डाल सकते हैं। उससे भी क्या होता है, जैसे कोई इन्फेक्शन अगर रह जाता है तो वो प्रॉपरली अच्छे से साफ़ हो जाएगा। ये आपको तीसरा काम करवाना है। चौथा फिर आपको क्या करना है, मार्केट से मिनरल मिक्सचर का पाउडर आता है एग्रीमेंट फोर्ट करके, वो आप अपनी भेड़ बकरी को 20-20 ग्राम आपको पर डे खिलाना है 10 से 15 दिन लगातार। ये आपको मैंने चौथा तरीका बताया। फिर पांचवा, आपको अगर इतने में भी मतलब हीट में आ रही है और कन एआई कर रहे हैं, कंसीव नहीं हो रही, तो फिर आपको लास्ट में अल्टीमेट इसमें जीपीजी एक प्रोटोकॉल होता है, यानी कि गाइनारिच प्रोस्टाग्लैंडिन और फिर गाइनारिच का इंजेक्शन लगाया जाता है, उसको जीपीजी प्रोटोकॉल बोलते हैं। इसकी जो डेज होती है जीरो दिन, पहले दिन में फर्स्ट डेज में इसको हम लोग गाइनारिच का इंजेक्शन लगाते हैं, फिर सातवें दिन इसमें लगाया जाता है प्रोस्टाग्लैंडिन का इंजेक्शन, फिर नौवें दिन इसको हम लोग हम लोग लगाते हैं फिर से गाइनारिच का इंजेक्शन, यानी कि रिपीट कर देते हैं। इसकी जो डेज होती है जीरो सेवन नाइन डेज, यानी कि तीन बार इसको लगाया जाता है। फिर उसको नौवें दिन लगा दिए, नौवें दिन के बाद फिर एक दिन आप गैप दे के आप ग्यारहवें दिन उसको एआई करवा दीजिए। आपकी भेड़ बकरी की जो ये प्रॉब्लम है repeat breeding से, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। इस तरीके से जैसा मैंने आपको लाइन ऑफ ट्रीटमेंट बताया, जैसा आपको मैंने देसी फार्मूला बताया, अगर इस तरीके से अप्लाई करेंगे तो जो भेड़ बकरी की repeat breeding की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन बटन को दबाना ना भूलें, क्योंकि मेरी जो नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन है आपको समय समय पर मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.